450 मीटर दूरी तक दौड़ सकता है। चीते का सिर बाघ, शेर, तेंदुए और जगुआर की तुलना में काफी छोटा होता है। इससे तेज रफ्तार के दौरान उसके सिर से टकराने वाली हवा प्रतिरोध काफी कम हो जाती है। चीते की खोपड़ी पतली हड्डियों से बनी रहती है। इससे सिर का वजन भी कम हो, हवा के रेजिस्टेंस को कम करता है और चीते के कान बहुत छोटे होते हैं। हार्वर्ड में हुए एक रिसर्च के मुताबिक आमतौर पर चीते के शरीर का तापमान 40 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहता है, लेकिन रफ्तार पकड़ते ही उनके शरीर का तापमान 40 के ऊपर चढ़ जाता है। चीते का दिमाग इस गर्मी को नहीं झेल पाता और वो अचानक से दौड़ना बंद कर लेता है। तेज रफ्तार से दौड़ने के लिए चीते की मांसपेशियों को बहुत ज्यादा ऑक्सीजन की जरूरत होती है। इस ऑक्सीजन की सप्लाई को बरकरार रखने के लिए चीते के नथुनों के साथ श्वास भी नली में मोटी होती है, ताकि वह कम बार कम बार सांस लेकर भी ज्यादा ऑक्सीजन शरीर में पहुंचा सके। चीते की आंख सीधी दिशा में रहती है, इसकी वजह से वह कई मील दूर तक आसानी से देख सकता है। इसकी, इससे चीते को अंदाजा हो जाता है कि उसका शिकार कितनी दूरी पर है। चीते के पंजे घुमावदार और ग्रिप वाले होते हैं। दोस्तों, आज जो चीते आठ भारत की धरती पे आए हैं, तब वड़ाप्रधान narendramodi ने प्रकृति प्रेमियों को एक संदेशा दिया। आइए सुनते हैं।
ढाई सौ नए संरक्षित क्षेत्र जोड़े गए हैं। हमारे यहाँ एशियाई शेरों की संख्या में भी बड़ा इजाफा हुआ है। आज गुजरात देश में एशियाई शेरों का बड़ा क्षेत्र बनकर उभरा है। इसके पीछे दशकों की मेहनत, रिसर्च बेस्ड पॉलिसीज और जन भागीदारी की बड़ी भूमिका है। मुझे याद है, हमने गुजरात में एक संकल्प लिया था, हम जंगली जीवों के लिए सम्मान बढ़ाएंगे और संघर्ष घटाएंगे। आज उस सोच का प्रभाव परिणाम के रूप में हमारे सामने है। देश में भी टाइगर्स की संख्या को दोगुना करने का जो लक्ष्य तय किया गया था, हमने उसे समय से पहले हासिल किया है। असम में एक समय एक सींग वाले गैंडों का अस्तित्व खतरे में पड़ने लगा था, लेकिन आज उनकी भी संख्या में वृद्धि हुई है।
हाथियों की संख्या भी पिछले वर्षों में बढ़कर तीस हजार से ज्यादा हो गई है। भाइयों और बहनों, देश में प्रकृति और पर्यावरण के दृष्टिकोण से जो एक और बड़ा काम हुआ है, वो है वेटलैंड का।
दोस्तों, आज पूरी दुनिया में सिर्फ अफ्रीका में गिने चुने चीते बचे हैं। भारत समेत एशिया के कमोबेश हर देश के ये जानवर विलुप्त हो चुका है। भारत की धरती पर इस नए मेहमान का पूरा भारतवर्ष स्वागत करता है। नमस्कार।